नमस्कार साथियों, मैं हूं संतोष जावरिया और आप देख रहे हैं Anupam Education चैनल। हमारे इस चैनल पर आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वर्ष 2019-20 में 11वीं कक्षा का जो रसायन का प्रश्न पत्र था उसके क्या ऑब्जेक्टिव आए हैं और उनके उत्तर क्या हैं। साथ ही मैं आपको पूरा प्रश्न पत्र दिखाऊंगा, इसलिए आप हमारे वीडियो को प्रारंभ से अंत तक पूर्णतः देखें। तो चलिए बिना विलंब किए हम पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो पहला प्रश्न है, सही विकल्प चुनिए। एक मोल हाइड्रोजन परमाणु में हाइड्रोजन परमाणु संख्या कितनी होती है? तो ये होती है 6.022 × 10⁻²³। इसी के साथ सेकंड क्वेश्चन है, बोरान, एल्युमिनियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम तत्वों के लिए धात्विक अभिलक्षण का सही क्रम क्या है? तो देखिए इसमें सही आंसर होगा पोटेशियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम और बोरान वाला, क्योंकि धात्विक गुण बाएं से दाएं चलने पर घटते हैं और ऊपर से नीचे चलने पर धात्विक गुण क्या होते हैं, बढ़ते हैं। आगे चलते हैं, एक प्रक्रम के रुदोष्म परिस्थिति होने के लिए क्या आवश्यक है? तो देखिए इसके लिए आवश्यक है रुदोष्म प्रक्रम में उष्मा में परिवर्तन क्या होता है, शून्य होता है। तो यहाँ पर इसका आंसर होगा C, delta Q equal to 0। Next है, सेल्सियस मापक्रम पर 0 डिग्री सेल्सियस परम ताप मापक्रम के बराबर होगा। तो देखिए ये होता है -273.15 के बराबर होगा। सॉरी, हाँ सही है, 0 में 273 जोड़ेंगे तो केल्विन में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं, इनमें से किस क्षार धातु का गलनांक न्यूनतम होता है? तो सीजियम का गलनांक है सबसे न्यूनतम होता है। इस तरह से ये इंग्लिश मीडियम वाले छात्र के लिए मैं सीधे सीधे आंसर लगा देता हूँ। यहाँ पर डी आंसर है। आगे चलेंगे हम तो सी वाले में, थर्ड वाले में सी वाला आंसर है और फोर्थ वाले में ए वाला आंसर है, फिफ्थ वाले में सीजियम आंसर है। आगे चले हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, सही विकल्प चुनकर लिखिए। एक एक नंबर के इसमें 5 फिल इन the blanks दिए गए हैं। किसी कार्बनिक यौगिक में एन व एस की पहचान परीक्षण, तो वो कौन सी विधि होती है? लेसने परीक्षण द्वारा होता है। क्षार धातुएं जल योजित लवण बनाती है तो वो लिथियम बनाती है। और 2.005 में सार्थक अंक है तो वो 4 है। और बोर मॉडल की विफलता का कारण है तो वो है अनिश्चितता का सिद्धांत है। और उसके बाद है उष्माक्षेपी अभिक्रियाओं में डेल्टा एच होता है, जहां अभिक्रिया के दौरान उष्मा उत्सर्जित होती है वो ऋणात्मक होता है।
उसके बाद इन्हीं क्वेश्चंस को यदि हम इंग्लिश वर्जन में देखें तो यहाँ पर लेस्ने टेस्ट, इसमें लिथियम 4 और uncertainty principle and negative. Next question, question number third है, सही जोड़ी बनाइए। इलेक्ट्रॉन युग्मदाता, तो इलेक्ट्रॉन युग्मदाता जो होता है वो लुईस क्षार होता है। प्रेरणिक प्रभाव और प्रेरणिक प्रभाव का संबंध है सिग्मा बंध का ध्रुवीकरण। उसके बाद में फुलेरिन जो है ये कार्बन का अपरूप होता है, इलेक्ट्रॉन का जुड़ना ये अपचयन होता है, और हाइड्रोजन बंध जो होता है वो आंतरिक अंतराणविक आकर्षण बल। इस तरह से ये ऑप्शंस हैं। यहाँ पे फिर इंग्लिश वर्जन में देख लीजिए, electron pair donor that is Lewis base, inductive effect, polarization of sigma bond, fullerene allotrope of carbon, addition of electrons that is addition of reduction reaction and hydrogen bonding, the intermolecular force of attraction. इसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, एक शब्द एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो सीमांत अभिकर्मक क्या होता है? सीमांत अभिकर्मक किसी अभिक्रिया में वह अभिकारक होता है जो उत्पाद की मात्रा को नियंत्रित करता है। गेलुसक का नियम क्या है? तो गेलुसक का नियम यह होता है कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाली अभिकारक यदि गैस हो तो उनमें एक सरल अनुपात होता है और उनसे बनने वाला उत्पाद भी क्या हो, गैस हो, तो वो तीनों ही फिर सरल अनुपात में होते हैं। अगला है अम्लीय वर्षा क्या है? तो अम्लीय वर्षा क्या है? जो वातावरण में सल्फर डाइऑक्साइड है और नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड से हैं, नाइट्रोजन के जो है ऑक्साइड से हैं वो रहते हैं वातावरण में, और वो जब वर्षा के जल के साथ घुलकर वर्षा जो होती है तो उसे हम अम्ल वर्षा कहते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आप थर्ड क्वेश्चन है, सॉरी हाँ फोर्थ क्वेश्चन है CH3CH CH3OH। तो इसका आईयूपीएसी नाम क्या है? तो इसका आईयूपीएसी नाम है प्रोपेन 2 आल, प्रोपेन To all. Question number 5 है, silicon क्या है? तो वे अकार्बनिक यौगिक जो R2SiO सामान्य सूत्र रखते हैं उन्हें हम silicon कहते हैं। इसके बाद अगले क्रम में हम चलें तो पांचवा प्रश्न है, स्थिर अनुपात का नियम लिखिए, मूलांश सूत्र और अनुसूत्र में अंतर लिखिए। और छठवां क्वेश्चन जो 2 नंबर का है, H2O और H2O2 संरचना की तुलना कीजिए। 10 आयतन H2 विलयन की सामर्थ्य का परिकलन कीजिए। क्वेश्चन नंबर 7 है जो कि 2 नंबर का है, उसमें ओजोन परत के विघटन के कारण लिखिए और प्रकाश रासायनिक धूम कोहरे के निर्माण के दौरान होने वाली अभिक्रियाओं को लिखिए। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर 8 जो है वो sp3 संकरण को उदाहरण देकर समझाइए। H2 के लिए आणविक आरेख बनाइए और बायल और चार्ल्स के नियम लेकर आर्द्रकी समीकरण की स्थापना कीजिए। और एक न्यूमेरिकल यहाँ दिया गया है, इसे आप पढ़ें। और उसके बाद में आइए, निम्नलिखित के संदर्भ में क्षार धातु और क्षारीय धातुओं की तुलना कीजिए। तो उसमें आयनन एंथैल्पी के आधार पर आंसर देना है और ऑक्साइड की क्षारकता के आधार पर देना है। इसी के आर में एक क्वेश्चन और दिया गया है कि O2 अचुंबकीय होता क्यों? सोडियम क्लोराइड के से प्रारंभ करके सोडियम हाइड्रोक्साइड किस प्रकार बनाएंगे? अगला है 11वां, किस तत्व के परमाणु 29 इलेक्ट्रॉन और 35 न्यूट्रॉन है? तो प्रोटॉन संख्या बताइए, तो प्रोटॉन संख्या उतनी ही होती है जितनी इलेक्ट्रॉन, तो ये इसका परमाणु क्रमांक कितना, प्रोटॉन संख्या कितनी होगी? 29 होगी। और तत्व का इलेक्ट्रॉन विन्यास आप जानते हैं, इसमें लास्ट में ध्यान रखना है 3d10 और 4s1 करना है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ऑब्जेक्टिव के हिसाब से, और 2 नंबर का दिया है हालांकि यहाँ पर, इस तरह से 4 नंबर का ही प्रश्न हो जाता है। 11वें प्रश्न की ओर हम चलें तो 11वें प्रश्न में 3D कक्षक में एक इलेक्ट्रॉन है, उसके लिए हमें N, L और M के मान लिखना है। तो देखिए N का मान कितना होगा? 3, क्यों? क्योंकि यहाँ 3 दिया है। और जो L का मान है वो कितना होगा? 2 होगा, क्योंकि D के लिए L का मान 2 होता है। और M के जो मान होंगे वो क्या होते हैं? -L से +L तक, -L से +L तक होते हैं 0 सहित। तो यहाँ क्या जाएंगे? -2, -1, 0, +1 और +2, इस तरह से ये L के मान हो जाएंगे। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 की ओर, जिसमें लिखा है किसी वर्ग या आवर्त में परमाणु त्रिज्या किस प्रकार से परिवर्तित होती है, इस परिवर्तन की आप व्याख्या कीजिए। तो देखिए किसी वर्ग में परमाणु आकार धीरे धीरे क्या होता है, बढ़ता है, तो परमाणु त्रिज्या क्या होती जाएगी, ऊपर से चलने पर बढ़ती है, इन वर्ग में बढ़ती है ऊपर से चलने पर। और आवर्त में यही आकार श्रिंक होता है, छोटा होता जाता है, इसलिए परमाणु त्रिज्या क्या घटती जाएगी। इस तरह की व्याख्या आपको करनी थी। नेक्स्ट है ए ब्लॉक तत्व क्या है, इनके सामान्य लक्षण लिखिए। तो देखिए ए ब्लॉक तत्व क्या होते हैं, जिनमें फाइनल या अंतिम इलेक्ट्रॉन, विभेदी इलेक्ट्रॉन या फॉरवर्ड में प्रवेश करता है, उन्हें ए ब्लॉक कहते हैं। इनके सामान्य लक्षण आपको लिखना है, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 13 जो है, एक आदर्श गैस के लिए सीपी और सीवी में संबंध स्थापित कीजिए और बताइए कि निम्नलिखित में किसकी एंट्रॉपी बढ़ती है और किसकी घटती है। केवल सेकेंड वाला क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी था, जिसमें आपको केवल एंट्रॉपी को बढ़ना और घटना बताना है। तो देखिए एक द्रव का ठोस अवस्था में परिवर्तन होता है, तो ठोस अवस्था में परिवर्तन होता है तो उसकी एंट्रॉपी घटती है। क्या होती है, घटती है। और एक क्रिस्टली ठोस का 0 K से 115 तक बढ़ाया जाता है। तो हमने पढ़ा है कि परम शून्य ताप पर किसी पदार्थ की एंट्रॉपी, क्रिस्टल पदार्थ की एंट्रॉपी क्या होती है, अनंत होती है। परम शून्य ताप पर किसी पदार्थ की क्रिस्टल पदार्थ की एंट्रॉपी अनंत होती है। इसलिए इसमें भी क्या होगा, ये भी 115 डिग्री से ताप बढ़ाया जाता है तो घटेगी। और उसके बाद में देखिए अगला है, इसमें ये विघटन हो रहा है और विघटन होने पर क्या हो रहा है, अवस्था बढ़ रही है, अवस्था बढ़ रही है तो एंट्रॉपी बढ़ती है। और इसमें आणविक अवस्था से परमाणु अवस्था में, इसलिए इसमें एंट्रॉपी बढ़ेगी। प्रारंभिक दो में एंट्रॉपी घटती है और बाद वाले दो में एंट्रॉपी बढ़ती है। उसके बाद चलिए एक न्यूमेरिकल दिया गया है, इसे आपको हल करना है। अगला है निम्नलिखित में लुईस अम्ल और क्षार वर्गीकृत कीजिए, कौन से लुईस अम्ल है और कौन से क्षार है। तो देखिए बोरान हैलाइड लुईस क्षार, सॉरी लुईस अम्ल होते हैं क्यों, ये आपने पढ़ा है। और मतलब इस तरह के प्रश्न हैं, इन चारों को आपको कौन से लुईस अम्ल है और कौन से लुईस क्षार है आपको बताना है लुईस की परिभाषा के अनुसार। उसके बाद चलिए प्रभाजी आसवन जो कि विधि क्या है नामक चित्र बनाकर समझाइए। उसी के बाद में विद्युत रासायनिक सेल निर्माण में सेल नामक चित्र और सेल लवण सेतु कार्य सेल समीकरण, ये आपको लिखना है। इसमें ऑक्सीडेशन नंबर्स ज्ञात करना है निम्नलिखित यौगिक के, इसमें कौन ऑक्सीकरण, किसमें ऑक्सीकरण हो रहा है, किसका अपचयन हो रहा है, ये आपको बताना है। उसके बाद 17वां प्रश्न इस तरह से था और उसमें बोरेक्स, मनका और डाइबरेंस रचना बनानी थी और निम्नलिखित समीकरणों को पूर्ण करना था।
इसमें आपको C5H10 के संगत एल्किनों के विभिन्न संरचनात्मक समावेही, कौन कौन समावेही है उनके IUPAC नाम भी आपको लिखना है। उसके बाद में लिखा गया है निम्नलिखित कैसे प्राप्त करेंगे, एसिटिलीन से एथेनॉल और एसिटिलीन से एथेनॉल कैसे प्राप्त करना है, ये आपको क्या होता है वाली अभिक्रियाएं जो आपने पढ़ी होगी ज़्यादातर उसमें हमने पढ़ा है। प्रोपीन से 2-ब्रोमोप्रोपीन यानी कि वो मार्कोनिकॉफ का जो नियम है वो उसके तहत जो प्रोसेस होती है। पॉलीएथिलीन से पॉलीथिलीन ये बहुलीकरण वाली प्रक्रिया है। सोडियम बेंजोइट से बेंजीन जो है ये भी आपने पढ़ा है। और उसके बाद बेंजीन से साइक्लोहेक्सेन, ये अभिक्रियाएं इस तरह से हैं। हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद साथियों। जय हिंद, जय भारत।